हलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको यह बताने जारों की कैसे आप अपने वीवो T2 Android मॉयल फोन में आप जो है पैटन लोक रिमूव कैसे कर सकते हैं अपने मॉयल फोन से ठीक है और यह पैटन लोक रिमूव होने के बाद आप आपके मॉयल फोन की सेटिंग कैसे क करेगी आज की इस वीडियो में आपको डीटियल में जानकारी देने वालों तो चलिए आप वीडियो को में स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने वाइल फोन में सेटिंग पेज को ओपन कर लिजे अपने वाइल फोन में सेटिंग पेज में आपको नीचे पीज ओपन होगा यहां पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है पैटन करेंट स्क्रीन लोग यानि कि मेरा पैटन लोग पहले से सैट है मेरे मुवाइल फोन पे ठीक है अब पैटन लोग को रिमूव करने के लिए आपको सबसे ओपर यह फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है नोन पे सेलेक्ट करिए तो आपका एक छोटता पेज ओपन होगा इस पेज में आपको नीचे इस आड़ी है यह रिमूव का ओप्शन है रिमूव के ओप्शन पर टैप करना है तो आपका स्क्रीन लोग के नीचे नोन लिखा हुआ जागा यानि कि आपके इस तरीकी से पै आपको इस बीच में कोई भी पैटन लोग लगा हुआ दिखाई नहीं देगा आपके फोन पे ठीक है तो यह सेटिंग जो ना पैटन लोग की रिमूव करने के बाद आपके मुवाइल फोन की सेटिंग इस तरीकी से काम करेगी अब मैं आपको इस सेटिंग को ढूंडने का एक शौटकर तरीका बता देता हूं आपके फोन में इसके लिए आपको अपने मुवाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है सेटिंग पेज में आपको सबसुपर इस सर्च आइकन आपको सेलेक्ट करना है और यहां पर आपको सर्च बार में टाइप करना स्क्रीन लोग screen lock type कीजिए तो आपको screen lock का option ये नीचे show हो जाएगा screen lock के नीचे setting security जो ये लिखा होगा na setting security इसे आपको select करना है तो इसे क्या होगा आपका mobile phone आपको directly setting में आपको ले कर आजागा और इस setting को highlight करेगा तो ये मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता जिया इस setting को ढूंडने का